हेलो, कैसे हो प्यारे बच्चों? बेटा अब अंग्रेजी में ना एक बहुत अच्छी सी प्रोवर्ब है, क्या है वो? Harder you work luckier you get. और इसका हिंदी में पैरेलल क्या है? हिंदी में इसका पैरेलल एक है कि किस्मत के भरोसे बैठने वालों को चीज़ें मिलती तो हैं, लेकिन कौन सी मिलती है? जो मेहनत करने वाले छोड़ के चले जाते हैं। तो बेटा मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है सक्सेस के लिए। There is no shortcut for success. मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, है ना? क्यों करनी पड़ेगी? क्योंकि अगर आपका टारगेट NEET है, आप डॉक्टर बनने जा रहे हैं, तो कहते हैं कि अगर भगवान के बाद में किसी को जगह मिलती है ज़िंदगी बचाने के लिए, माना जाता है उसके बराबर किसी को दर्जा दिया जाता है, तो वो डॉक्टर को दिया जाता है। तो भगवान आपको उस जगह बैठाने से पहले पूरी तरह से चेक तो करेगा, बिल्कुल ठोक बजा के चेक तो करेगा कि ये उस लायक है भी या नहीं है, है ना। अगर आप इंजीनियर बनने जा रहे हो, आईआईटी का सपना देख रहे हो, तो बेटा आईआईटी के सपने देखने वाले बच्चे कौन से होते हैं? जो इस दुनिया की आगे आने वाली प्रोग्रेस की राह तय करेंगे। समझ रहे हो मतलब? हाँ बिल्कुल। साइंटिस्ट बनेंगे, इंजीनियर्स बनेंगे, नई इन्वेंशंस करेंगे, नई टेक्नोलॉजी लेके आएंगे, डेवलप करेंगे, इस दुनिया को आगे बढ़ाएंगे। तो जिम्मेदारी छोटी नहीं है, जिम्मेदारी बहुत बड़ी है, और जिम्मेदारी सिर्फ मिलेगी उन्हीं को जो इसके लायक बनेंगे। तो हमें शॉर्ट शॉर्टकट्स नहीं ढूंढने हैं, शॉर्टकट्स कोई नहीं है सक्सेस का, सिर्फ एक रास्ता है, सिंपल रास्ता है, लेकिन कब कवर होता है, कब तय होता है? जब आप कंसिस्टेंटली हार्ड वर्क करते हो। डेली काम करना पड़ेगा, अपने टाइम का हिसाब रखना पड़ेगा। तो बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर तैयारी कैसे करें अच्छे तरीके से। तो आज हम उस टॉपिक को टच कर रहे हैं जो हमारा कंस्ट्रेंट मोशन का जो लेक्चर होगा, फिर हम वो शुरू कर रहे हैं। पहले हम उस टॉपिक को टच करेंगे कि अच्छे तरीके से तैयारी कैसे करें, रास्ता क्या है, उस रास्ते को थोड़ा सा डिस्कस करते हैं बेटा, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले आपके पास में आपको पता होना चाहिए कि टाइम कितना है और आपका टास्क क्या है, आपके पास में काम कितना है और टाइम कितना है। तो देखो, जो बच्चे NEET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनको पता होगा कि जो मई फर्स्ट वीक, जो 2023 वाला जो एग्ज़ाम आ रहा है ना, हाँ 2023 वाला एग्ज़ाम कब है? मई के फर्स्ट वीक में होगा, मोस्ट प्रोबेबली फर्स्ट संडे को होगा, मई के फर्स्ट। तो आपके पास में कितना टाइम है वो देख लीजिए। इसके साथ में ही जो बच्चे JEE का एग्ज़ाम के प्रिपेयर कर रहे हैं, JEE के एग्ज़ाम के लिए, उनका एग्ज़ाम अप्रैल लास्ट वीक में होगा 2023 वाला। और जो एडवांस के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं साथ में, तो बेटा वो जून के शायद थर्ड वीक में होगा, ठीक है। तो ये आपके पास में टाइम है। इसमें से रफली आप NEET और JEE के लिए कम से कम दो महीने का रिवीजन टाइम छोड़ दीजिए। और जो JEE एडवांस का जो बाद का जो टाइम रहेगा बेटा, वो ऑलमोस्ट रिवीजन टाइम ही रहेगा। JEE और JEE के एडवांस के बीच का जो टाइम रहेगा ना, वो भी आपका ऑलमोस्ट रिवीजन के लिए रहेगा। तो कम से कम रिवीजन के लिए दो महीने छोड़ दीजिए। तो इसको डिवाइड कर लीजिएगा, आपका इसमें आपको सिलेबस कवर करना है, है ना। एक तो फर्स्ट सिलेबस कवर करना है, सिलेबस कवरेज का टाइम, राइट। और दूसरा इसमें क्या करना है बेटा आपको, दूसरा रिवीजन टाइम निकालना, रिवीजन टाइम निकालना है इसमें, रिवीजन। अच्छा, रिवीजन के लिए कम से कम दो महीने मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि एक रिवीजन से काम नहीं चलेगा बेटा। Revision first, second, third, plus इसके साथ में आपको मॉक टेस्ट देने हैं। मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट कैसे करेंगे? बिल्कुल एग्जाम की कंडीशन क्रिएट करके उतने ही टाइम में उतने ही क्वेश्चन जो मॉक क्वेश्चन पेपर रहेंगे वो अटेम्प्ट करेंगे ना, वैसी कंडीशन क्रिएट करने के बाद में। क्योंकि यकीन मानिए जो आपकी तैयारी हो जाएगी और जो मॉक टेस्ट होंगे, मॉक टेस्ट में आपका जितना स्कोर रहेगा ऑलमोस्ट उतना ही स्कोर आपका फाइनल एग्जाम में रहेगा, रहने वाला है। तो अच्छा, ये तो हमें समझ में आ गया कि हमारे पास में टाइम कितना है, टाइम। अब दूसरी चीज़ देखो, सिलेबस। सिलेबस में क्या है आपका, सिलेबस में बेटा देखना है कि हमारे पास में कितने टॉपिक है। सिलेबस को पहले चैप्टर्स में देख लो, आपका सभी पूरा सिलेबस की बात कर रहा हूँ मैं, केवल फिजिक्स के सिलेबस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, पूरा सिलेबस। अगर आप NEET की प्रिपेयर कर, प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपका फिजिक्स का सिलेबस, केमिस्ट्री का सिलेबस और आपका जियोलॉजी का और बॉटनी का, चारों इसमें से टॉपिक देखो। अगर आप JEE के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपका फिजिक्स का सिलेबस, मैथ्स का सिलेबस और केमिस्ट्री का सिलेबस। एडवांस के लिए कर रहे हैं तो एडवांस में भी वही है, बस थोड़ा एडवांस के लिए आपका क्या होता है, एडवांस में JEE में फ़र्क क्या होता है, JEE में और एडवांस में फ़र्क ये है बेटा कि जो एडवांस है, एडवांस में आपकी जो प्रॉब्लम्स बनती हैं वो कुछ कॉन्सेप्ट्स को क्या करते हैं, मिक्स करके बनाते हैं ना, दो तीन चार कॉन्सेप्ट बना के मिलके तब एक प्रॉब्लम बनती है, अच्छी प्रॉब्लम बनती है ना। उनको एप्लीकेशंस बेसिकली उन कॉन्सेप्ट्स की एप्लीकेशन कैसे होती है, जबकि JEE में आपको क्या होता है, JEE में आपकी एक या दो कॉन्सेप्ट के बेसिस पे प्रॉब्लम बनाते हैं, राइट। हाँ, अप्रोच थोड़ी सी अलग होती है, उस पर भी हम डिस्कस करेंगे, उस पर बाद में बात करेंगे हम, जो JEE एडवांस की अप्रोच होती है। तो इसमें आपको किसमें कन्वर्ट करना है, आपका सिलेबस को टॉपिक में कन्वर्ट करना है। टॉपिक्स कितने टॉपिक्स हैं, टॉपिक्स को हमने कवर कर लिया, हमारे पास में समय आ गया, तो हमारे पास में कितना समय है किस टॉपिक के लिए, डेज में करो समय को, टाइम को कितना करो, आपको जो आपको सिलेबस कवर करने के लिए जो टाइम है वो आपके पास है, उसको डेज में कन्वर्ट करो। किसमें, डेज में कन्वर्ट करो बेटा।
राइट। और फिर टॉपिक्स देखो कितने हैं, उसके हिसाब से फिर अपना हिसाब लगाओ। हर बच्चे की स्पीड अलग अलग। मैं ये नहीं कहूँगा कि एक, एक दिन में एक टॉपिक कवर कर लो, तीन टॉपिक कवर करो, पांच टॉपिक कवर करो। हर बच्चे की अपनी अपनी अलग अलग स्पीड होती है पढ़ने की। तो टाइम कितना दें, टाइम भी बच्चे पर डिपेंड करता है कि टाइम कितना दें। लेकिन मैं तो ये कहूँगा कि बेटा मैक्सिमम पॉसिबल जो इतना टाइम आप बचा सकते हो, जितना टाइम आप दे सकते हो, आप सब जगह से आपका जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं सबको हटा दो। केवल आप जब तक एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर लेते हो तब तक आप एग्ज़ाम पर ही फोकस करो, और कोई टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। कोई डेविएशन नहीं आना चाहिए, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं आना चाहिए, इस पर करो। तो टॉपिक हो गया हमारे पास में, कितने टॉपिक हैं, इतना टाइम हमारे पास में, इतने दिन हैं, तो उसके हिसाब से कि हमें एक दिन में कितने टॉपिक्स कवर करने हैं, महीने भर का हिसाब लगा लो, है ना। कैसे कर लो आपका, आ, चलो इस पर आते हैं हम ना, कैसे करेंगे डेडलाइंस में हम बात करेंगे इसके बारे में। आप डेडलाइंस हमें सेट करनी है, है ना, कि ये महीने मंथ में कितनी, ये टॉपिक्स हमें मंथ्स में करने हैं ना, मंथ्स में, इस मंथ में करने हैं, मंथ वाइज आपको करना है ना, राइट। तो ये मान लो टॉपिक आपके कुछ भी जो भी एक्स नंबर टॉपिक आते हैं, अब इसको हम कर लेंगे वीक में, किसमें, वीक में कवर, कि वीक में हमें इतने टॉपिक करने हैं। वीक के बाद में हम डे पर आ जाएंगे, डे पर, कि डे पर हर एक डे पर आपको कितने टॉपिक कवर करने हैं, day wise, right, month wise, week wise और डे वाइज। उसके बाद में ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है जहाँ पे बच्चे, ज़्यादातर बच्चे मात खाते हैं, ज़्यादातर बच्चे गलती करते हैं बेटा। क्या पॉइंट है कि हमें जब तक जो टॉपिक हमने उठाया है, सपोज फिजिक्स का एक टॉपिक आपने ले लिया कि हाँ मुझे ये टॉपिक कवर करना है इस दिन, तो जब तक वो टॉपिक कंप्लीट ना हो जाए, फिनिश ना हो जाए ना, किस तरह से एग्जाम के तैयारी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तब तक आपको फिजिक्स का नया टॉपिक नहीं छेड़ना है, नहीं छूना है। बच्चे अक्सर यही गलती करते हैं, एक टॉपिक को पूरा करते, पूरा नहीं कर पाते, आधा अधूरा छोड़ देते हैं और फिर क्या करते हैं, नया टॉपिक शुरू कर देते हैं। बेटा मैं फिजिक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, आपकी जूलॉजी में भी आपको वही करना है कि जो टॉपिक हमने पढ़ना शुरू किया है जूलॉजी का, उस टॉपिक को कंप्लीट करने के बाद में ही हम जूलॉजी का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे और वो उस तय डेडलाइन में ही कंप्लीट करेंगे बेटा। उसको हमें डेडलाइन को मीट करना है, डेडलाइन को क्रॉस नहीं करना है, राइट। ये हर सब्जेक्ट के लिए करना है, मैथ्स के लिए भी, जो JEE के बच्चे हैं वो मैथ्स के लिए भी यही काम करेंगे। एक टॉपिक को उठाया और उस टॉपिक को फिनिश किया, राइट। अच्छा, ये भी होता है हर टॉपिक, ऐसा मत करना कि हर टॉपिक में कि भाई हमने मैथ्स का एक टॉपिक ये दो दिन में कवर किया है, एक दिन में कवर किया है, तीन घंटे में कवर किया है, तो अगला टॉपिक भी तीन घंटे में, नहीं, बिल्कुल नहीं बेटा। आपका हर टॉपिक का टाइम लाइन अलग-अलग होगी, किस हिसाब से होगी, एक रफ बना सकते हो कि एवरेज इतने में करूँगा। एक टॉपिक आपका तीन घंटे में कवर हो रहा है, दूसरा टॉपिक आपका छः घंटे ले रहा है, आठ घंटे ले रहा है, सात घंटे ले रहा है, है ना। तो वो अलग-अलग उस हिसाब से करेगा, टॉपिक वाइज रहेगा। पर टॉपिक को छोड़ना नहीं है जब तक कि हम उसको कवर नहीं कर लेते, कंप्लीट फिनिश नहीं कर लेते उसको, है ना।
आ, कैसे मतलब नया टॉपिक शुरू नहीं करना है बेटा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट क्या है, do not deviate from your plan. जो भी आपने प्लान बनाया है, कौन सा topic wise day to day का प्लान बनाया है आपने, जो वीकली प्लान बनाया है, मंथली प्लान बनाया है, उसको हमें फॉलो करना है, उसको डेविएट नहीं करना। अगर किसी वजह से डेविएट हुआ है तो कुछ क्वेश्चन रखिए, कुछ डेज का क्वेश्चन रखिए, ज़्यादा नहीं, मंथ में जैसे दो दिन का क्वेश्चन रखा आपने कि भाई हाँ ये दो दिन तो अगर मेरा कोई टॉपिक कवर नहीं होता है या किसी टॉपिक में ज़्यादा टाइम समय लगता है, टाइम लगता है, तो हम उसको वो दो दिन का जो हमारे पास में क्वेश्चन है, क्वेश्चन का मतलब हो गया कि भाई आपने दो दिन एक्स्ट्रा रखा है ना, आपने ट्वेंटी एट एक महीने में ट्वेंटी थर्टी डेज ना लेके ट्वेंटी एट डेज ही लिए बेटा, तो वो जो दो घंटे में है उस दो, उस दो दिन का जो टाइम है उसको भी आप मतलब डे वाइज भी कर सकते हो थोड़ा सा, या जो भी टॉपिक मतलब कैसे भी इसका एडजस्ट कर सकते हो, क्योंकि जो टॉपिक आपका छूट गया है, जो टॉपिक आपका समय ज़्यादा लग रहा है जिसमें, तो उस टॉपिक को हम उसको कवर करेंगे। लेकिन अपनी डेडलाइन को स्टिक करना है, उसको डेविएट नहीं करना है। अगर आप ये कर रहे हो, ये रेगुलर कर रहे हो, डेली बेसिस पे कर रहे हो, तो यकीन मानिए आपका सिलेबस भी कंप्लीट होगा और आप इस एग्ज़ाम को क्रैक भी कर पाएंगे, आपके सपनों के कॉलेज में आप पहुंच पाएंगे बेटा। चलो, मेरी बेस्ट विशेज आपके लिए।